वेलकम तो मेत्य वीथ अजीम मैं आजीम आप सबी लोगों सौर्द हो अपने दिगोशन को लास्ट पार्ट में हमने सिम्पल एक्वेशन को मनलत कैसे सौल्फ करते हैं की मतुब्स इपने होता है जो हाज जो करने वाले हैं उसी के बैस्ट जो है कोशन करने वाले हैं सैंपनों जो है सिंपनों कि सैंपनों कि टाइप सोफ कोशन बन आ अप करो हैं और एक्ससाइस के सफेंगे वाप करने वाले तो आपको बदाएंगे चैसे जिस ताइप से बन बंते हैं वह टाइप को कर वाड़ा हूं और जो कोशन है exercise के आप खुद करेंगे इन केस अगर कोई कोशन आपसे नहीं बन पाता है तो आप मुझे बतायों तो मैं उस बिजल से पेटी वीडियोकु बना लूंता जो exercise के आप खुद ही करेंगे ठीक है जो अगर चैनल पर आप नहीं है तो चैनल को को सबस्क्राइब कर ले बैल आइकन को प्रैस कर ले और वीडियो को जादे से जादा शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स को भी इन वीडियो का बेनिफिट मिलता रहे तो आज शुरू करते यह सेंपल उस्चन यानिके जो सिंपल ईकशन की जो यह जो reden कने वाले हैं तो और में स्टेटमेंट को दिऊ भी होगी ? वो स्ट्रेट मारे रीट्व करिये और उस स्ट्रेट म weld इसलब बनाने के लिए बॉल रहे वह सब बहुक्त कुछ एस क्यूं है इस प्यूंद 321 buy 3 eben fe Indeed टी मैं बंड़ी मथ श्री थाइम्स में अगर आप तरी गरेंगे तो आप क्या बन जाएगी बोल रहा है कि one by three times of y मतलब one by three times times का मुझलब क्या हो है कि y के one by three times यानि कि into होगा one by three of y add three you get 32 क्या बोल रहा है one by three of y one by three times of y if you add three to one by three times of y you get 32 यानि कि one by three के साथ अगर हम three add कर देंगे तो answer आलियागा आपका 32 यह पहला यह पहला टाइक बनता है कि आपको एक statement दियूए होती है उसके आपड़ी में आप एक कोशन या एक जो है equation आप design कर लेता है ठीक है तो पहले five from three by two times of x you get 59 second statement यह दिया हुआ है तो इस statement के अगॉर्डिंट फिर से हम एक question design कर लेते हैं क्या हो जाएगा if you take away take away मतलब लेना किसमे से लेना मतलब subtract करना if you take away five from किसमे से three by two times of x यानिके x के three by two times में से अगर आप 5 subtract कर देते हैं पांच ले लेते हैं तो आपको 59 अंसर मिल जाता है यानिके three by two x के three by two times से अगर आप five subtract कर देते हैं five ले लेते हैं तो आपको answer मिल जाता है 59 तो यह आपका study equation होगी according to given statement तो पहला type यह बनता है आपका पहला type यह बनता है simple equation में कि आपको एक statement दिए होती है और उसके according आपको एक equation design करनी होती है ठीक है तो नोट डाउन करेंगे सेकंड टाइप को कोशन की रफ मूव करेंगे क्या करा है दिखते हैं चलिए यह यह स सतर्टाइपक्षाइड लिख लिजें आपे आप टैप एक सेक्रियमेंक्श्च में क्या होता है मैं फैर्फ मेंक्शन निके आपको कोई एक एक पर दिए होगा उसके स्टेट्मेंट डिजाइन पड़ेगा इसका बिल्कुल उल्टा हो जा कि आपको स्टेट्मेंट दिया हुआ था इक्वेशन आपको बना रहे थे तो पहला को चुछन की तरफ परेंगे पहले को यह दिए हुई है पालेजे फस्ट इक्वेशन हमें यह दिए हुई है इसके अपको लगे कि हावई इसके लिए मैं यह वाली स्टेट्मेंट बना सकता हूँ वह आप बिल्कुल डिजाइन कर सकते हैं बागी कोई एक पाइटिकुलर एक सिंगल स्टेट्मेंट नहीं होती तो एक एक्वेशन के लिए पाफी सारी स्टेट्मेंट हो सकती है सो मैं क्या लिखता हूँ क्या होगया कि एक्वेशन के लिए दिया हूँ क्या है कि if you add 5 in 3 times of x अगर आप 5 add कर देंगे x के 3 times में x के 3 मोने में 5 अगर add कर देंगे आप आपको 43 मिल जाएगा if you add 5 and 3 times of x you get 43 सो पहली स्टेटमेंट तो यह वन गई अब देखिए 2nd स्टेटमेंट में आप इसको बना सकता है that this sum of 5 and and 3 times of x gives 43 जेखिए एक ही एक्वेशन के लिए 2 स्टेटमेंट अलग अलग होई इसलिए मैं आपको बोला था कि एक स्टेटमेंट के लिए number of statement हो सकती है जो आपको सही लगे जो आप असानी से बना पाओ आप वह अपना बना लेना वही आपके लिए सही हो जाएगी वही आपका आंसर ठीक हो जाएगा सब्सक्राइब के लिए number of statement हो सकती है यह बात भी ध्यान लगने वाली है तो यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं चलिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता हूं तो क्या करता हूं देखिए कि वाई फाइफ इस इक्वेस्टू सिक्स कभी को जो एक्जाम में पूछ लेता है कि आप इस एक्वेशन को सब्सक्राइब करने के लिए क्या सब्सक्राइब करने वाले हो वह सब्सक्राइब करता हूं तो एक्वेशन पर कोई इस एक्वेशन नहीं आता उसकी जो इक्वेशन नहीं आता यह बात मैंने लाव्स वीडियो में बताई थी तो वही बात आज यूज करने वाने आप जैसे क्या क्या करें कि जैसे आप यह kita क्या हो रहा ह्ए और पाइफ को कुझे अलिमेडना घ्रू अश्कु का मुझे करना तो उसके लिए वह क्या क्यक्यक्त करो मां लेचेक लेट साइड में देखिए आप इप्यकिक्त आगया टिविशन हो रहा है मैं अगर इसका मल्किक्लीकेशन कर दूगा फई फाइट का मल्किक्लीकेशन कर दूगा अगर लेफ्ट एंड साइड में फाइट का मल्किकेशन क्यांसर आएंसर आगया आपका 30 कि पी की वैल्यों अगई 30 तो जबी एक्जामनर क्या करता है जामनमें क्या क्षाम पूसता है कि आपने क्या स्टाप फोल्य कर आ एक्वेशन को solve करने के लिए क्या step follow कि रहा है तो step यहां पर लिख सकते हैं step क्या लिख सकते हैं multiply अच्छा तो step क्या लिख सकते हैं multiply 5 in given equation आप given equation में दोनों तरफ 5 से multiply कर दें और आपका answer आजाएगा तो यह कभी-कभी एक्जामनर क्या कहता है कि आप step लिखिए कि आप इस equation को solve करने के लिए क्या step यूज़ करने वाला है तो step क्या होगा कि multiply by 5 in given equation यानि कि इस given equation में आप 5 से multiply कर दें left hand side और right hand side पर तो आपकी p की value आ जाएगा ठीक है नोट डाउन कर ले चलिए next question पर बढ़ता है चलिए next question क्या हो जाएगा next question लिख लिए जी 3p by 4 is equals to 3 next equation क्या है 3p by 4 is equals to 3 so a step अगर मैं लिखना चाहूंगा तो क्या लिख सकता हूं step first क्या लिख सकता हूं multiply by 4 both side मतलब left hand side और right hand side पर पहले 4 से multiply कर देता हूं चलिए कर देते हैं 3p by 4 into 4 is equals to 4 into 3 ठीक है तो 4 से 4 cancel out हो गया 4 से 4 cancel out हो गया final equation क्या बचरे मेरी 3p 3p is equals to 12 4th result 12 3p is equals to 4th result 12 तो यह बच रही step second क्या लिख सकता है step second step second क्या लिख सकता है divide the equation by 3 both side क्या कर सकता है step second में क्या लिख सकता है divide the equation by 3 both side यानिके मारे 3 से divide कर दूँआ equation को तो मेरा क्या हो जाएगा answer देखिए answer बचा है मैं इसे यहां रख कर देता हूं यहां पर जागे थोड़ चीए मैं इसे यहां लाई करके लिख देता हूं क्या जाएगा 3P is equals to 12 मैं न अब मैंने step के लिख देखिए next की divide the equation by 3 both side यानिके 3P over 3 is equals to 12 3P over 3 is equals to 12 सु 3 से 3 cancel out हो गया 3 से 3 both side 3P over 3 is equals to 12 over 3 सु 3 से 3 cancel out हो गया और इधर 3 4s are 12 3 से 4 ताइम्स क्या होगे 12 divided हो गया तो P की answer क्या आ गया P का answer आ गया 4 समझे 3P by 4 is equals to 3 दिया हो था हम जो question में बोला गया था कि भई P की value निकालो P की value निकालने को बोलते है कि solve the equation solve the equation मतलब जो हमारा variable है उसकी other value निकाल देंगे हम तो हमें वो equation solve कर चुके होंगे सो 3P by 4 is equals to 3 step 1 में हमें क्या लिखा multiply by 4 both sides यानि कि सबसे पहले हमें 4 को eliminate करना था तो इसलिए मैंने 4 से multiplied कर दिया दोनों तरफ सो 4 से 4 यहां पे तो 3P is equals to 12 first step के बाद जो मेरी equation बचिया हो यह बचिया 3P is equals to 12 अब second step क्या लिखा है divide the equation by 3 यानि कि given equation जो है इसे 3 से divide कर दो कि दार both side यानि कि left hand side में भी और right hand side में भी सो जब मैंने 3 से divide करा 2 है यानि कि 3P by 3 और is equals to 12 by 3 तो 3 से 3 cancel out हो गया यानि कि 3 उपर है denominator में और 3 numerator में तो 3 से 3 cancel out हो गया P की value क्या गई 3, 4 जा 12 यानि कि P की value आ गई आपकी 4 ठीक है तो यह होता है यानि कि exam में जो question इस तरह से भी आ जाता है solve the equation and tell us the steps ठीक है ना तो आपको यह steps लिखने पढ़ेंगे तो आपका यह question पूरा solve हो जाएगा ठीक है तो यह था आपका third type यानि कि question जो हम कर रहे है first type हमने करा second type हमने करा आपको यह हमने करा third type ओके आगे बढ़े चलिए आगे बढ़ते देखते हैं आगे क्या कहता है अब एक special question में आपको करवा रहा हूं जो important है और exam में भी आता है question क्या है पहले मैं question लिख देता हूं आपको आसानी होगी समझे में एक special question में आपको करवा रहा हूं क्या क्या क्याता है इर्फान says that he has seven marbles more than five times the marble पदमित है इर्फान has 37 marbles क्या है question क्या क्या है कि इर्फान पे जो है seven marbles यानि के marbles यानि के कंशे की जीने कह देता है हना इर्फान says that he has seven marbles उस पे इर्फान पे जो है seven marbles जादे हैं कितने जादे हैं five times the marble permit has मतलब कि मान लो permit पर एक marble है एक कंशा है उस पे और उसके five times से साथ जादा उसके five times से साथ जादा जो है किस पर है इर्फान पे है और इसी तरह इर्फान पे जो total marbles है वो है 37 बात सबंद में नहीं आई देखे मैं कहता हूं कि आप दो फ्रेंड है आप दो फ्रेंड है आप मानलो रोहित है और एक इर्फान है रोहित है इर्फान है यह रोहित है यह इर्फान है तो इर्फान पे इर्फान क्या कह रहा है कि मेरे पे जो है seven marbles जादे है किस से जादे है जितने रोहित पर है उसके five times मन लेकि कितने मारल सहब फिरभा एध एभ एध जादा किस पर तो रहुइद पर गहां पर हुआ है कि परेमित पर कितने मार्बल वो बोलना वह कि परेंब दो एकोई के इसके साथ जादा जो है वह इर्फान पर उसी तरह है आगले जो टोटल मार्वल है वो है थर्टी सेवन एस जो इसस्टेसमेंट हमें द्याभा इसका इसके बनाने के लिए बसविए लुप्неट रसे मार्बल एकसे मार्बल स्टिक था और आलब मेंद नहीं पता होती है हम उसे ऐसे श्चांड करके चलते हैं तो अब था लिया तो अब क्या है इस्टेटमेंट के बनेगी फाइफ ताइफ टाइंजा और च्छाहिए और तो मार्वल है तो एक्स का 5ड़ तैब्स 5 टाइम्स ओफ एक्स प्लस 7 इस इक्रस्टों 37 तो यह गोले इस्टेटमेंट यह ही बोला है इस्टेटमेंट क्या गारा है इस फाल पर 37 मारवल है चलिए 37 मारवल है बट कैसे हैं हूं कि जितना पर मिट पे है उसके 5 टाइम से साथ सब्सक्राइब कि दमार बस्ट एन नमबर नमबर ओर ऑफ मार बिल ओन तिर्फान कि इस वांपर नमबर ऑफ मारबल कितने कि वह बोला है कि जितने भी पर मिट पर है मालगी परुनिद करें जितने भी मार्बल है उसका 5 x x 7 जादा इर्फान पर श्क्राइब बनेगी पर्मित के 5 x 7 जादा जो है किस पर है इर्फान पर रहे मार्बल और इर्फान पर है टूटल कितने मार्बल कोशन के पगेरा है इर्फान है 37 तो नमबर ओफ मार्बल और इंफान जाने के लेफ्टेंट साइड पर कितना जाएगा 37 क्योंकि हमें लिखना पढ़ेगा इर्फान हमें दिया हुआ है कोशन में कि इर्फान पर 37 मार्बल है बट है किस तरह से कि पर्मित पर जितने मार्बल है उसके 5 ताइम से साथ जादा तो एक्वेशन हमारी क्या बन गई इस स्टेटमेंट से इक्वेशन हमारी बन गई 5 x plus 7 is equal to 37 यह इक्वेशन जो बनी है य इस स्टेटमेंट का आंसर इस स्टेटमेंट के अक्वेशन हमारी बनेंगी वह यह बनेंगी 5 x plus 7 is equal to 37 तो यह जो है देखिए आप ओलंपियाड जो देते हैं जो बच्चे ओलंपियाड देते हैं या जिनका जो मलब शौक होता है जिनने अच्छे-च्छे कोशन कर देखा गब कंगेंगा इस सब्सक्राइब तो उनने संब्सक्क्राइब करने अगरोंगे इक्वेशन मनानी पड़ेगी स्टेटमेंट से और अगर उसमें बोला है कि आप पर्मित के बार्वल बताई है तो फिर आपको X की वैल्यू भी निकालके देनी पड़ेगी तब आप बता पाई है कि X की वैल्यू जो भी होगी वही आंसर होगा आपका परमित के पास जितने म पार्वल है तो आंसर क्या होगा 5X 5X प्लस 7 इस बस तो 37 5X प्लस 7 इस बस तो 37 आपको पता है कैसे सॉल्फ करता है एक्वेशन को क्या करा दे 7 से माइनस कर दे दोनों तरफ तो 5X प्लस 7 इस बस तो 37 माइनस 7 सॉरी मैंने इंदर तो कर रही नहीं 5X प्लस 7 माइनस 7 इस बस तो 37 माइनस 7 ठीक है ना ऐसी तो बताया है कि मतलब LHS पे भी और RHS पी सेम नंबर से अगर आप कोई भी ऑपरेशन करेंगे तो एक्वेशन पर कोई फर्क्रीं पढ़ेंगा इसलिए मैंने 7 माइनस 7 कर दिए आ पर आगे बढ़ते हैं 5X प्लस माइनस-7 सेवन माइनस 7 इस 0 तो यहां पर आगया माइनस 0 और यहां पर आगया 37-7 इस 30 ठीक है तो 5X की वैली कुतनी आ गई 30 एक्स की वैली कुतनी आ जाएगी 30 डिवाइट बाइट भाइट फाइट थार्टी डिवाइट फाइट फाइव क्योंकि आज फाइट को क्या करा आपने इक्वेश जो इक्वैलिटी का साइड है उसके अपोजिट साइड ले गए अपोजिट साइड जैसी ले गए तो आपका क्या हुआ कि जो आपका फाइट इंटू में था एक्स के साथ अब वो डिवाइट हो गया यानिके 56030 तो ए यह आपका जो है पूरा कोशन कम से कम पांच संबर का आता है किसी वे एक्वेशाम में और ऑलम्प्याड के जो बच्चे हैं जो उसके लिए तयारी करते हैं उनके लिए इंपोर्टन कोशन है क्योंकि आपको वाइट प्रॉब्लम से पहले एक्वेशन मनानी पड़ेगी औ ढोशके तो यह इंमपोर्टन कोश्चन में अतब है ठीक है चलिए को खो गया कि अ करें प्रैक्टिस करें और कोई कोशन आप से नहीं बनना है तो आप उसके बारे मुझे बताएं ताकि मैं उस इस्पेशली उस कोशन के लिए कोई भी एक वीडियो चोटा सा आपके लिए बना दो ताकि आपका वो डाव किलियर हो जाए ठीक है तो वीडियो आपको अच्छा करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में